Hi everyone, paid video consultation की सीरीज़ में आज चौथा वीडियो है। आज हम तीन टॉपिक के बारे में बात करेंगे। पहला सवाल थोड़ा बहुत सेक्सुअल रिलेटेड ही है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के सवाल उस टाइप के आते हैं। दूसरा जो सवाल है वो है पेट से संबंधित व्याधि। पेट से संबंधित और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसऑर्डर का एक पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन है, किसी ने जो सवाल पूछा है उसके बारे में बात करेंगे। और तीसरा सवाल है हिस्टीरिया, यानी कि दौरे का आना। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। यदि आप पूरा नहीं देखना चाहते तो आपको डिस्क्रिप्शन में टाइमलाइन मिल जाएगी, कहाँ से किस चीज़ की स्टार्टिंग हो रही है, आप सीधे वहाँ से जाके स्किप करके देख सकते हैं। अच्छा रहेगा, पूरा देखेंगे, जानकारी हमेशा अच्छी होती है। चलिए पहले सवाल से स्टार्टिंग करते हैं। पहला सवाल, नाम नहीं बता रही हूँ उन्होंने। हेलो हेलो मैम, मेरी प्रॉब्लम है कि मेरे पेनिस से रेगुलर चिपचिपा पानी निकलता है और सेक्स के समय फोर प्ले में ही डिस्चार्ज हो जाता हूँ। मैं पहले मस्टरबेशन किया करता था लेकिन अब छोड़ दिया हूँ। मैं कभी किसी लड़की को कॉल भी करता हूँ तो भी लिंग से चिपचिपा पानी निकलने लगता है, गलत ख्याल आते हैं तो भी ऐसा होने लगता है। घर वाले इनको शादी के लिए बोल रहे हैं लेकिन ये टाल रहे हैं कि कुछ समय तक ये ठीक हो जाए उसके बाद शादी करें। इन्होंने मुझसे ईमेल कंसल्टेशन भी बुक किया था लेकिन वहाँ पर इनको कुछ कन्फ्यूजन हुआ। वो ईमेल में जो चीज़ मैंने समझाई थी वो इन्हें समझ में नहीं आई, तो इसलिए ये मुझसे डायरेक्टली चाहते हैं कि मैं वीडियो के माध्यम से आपको बताऊँ। देखिए, किसी भी चीज़ से जब आप सेक्सुअली एक्साइट होते हो, ठीक है, उस समय पर लिंग से पतला पानी निकलता है और ये हमेशा ही होता है, ठीक, ये एक नॉर्मल चीज़ है, इसको Precum बोलते हैं। इसका एक फंक्शन होता है कि लिंग से जो पानी निकल रहा है, ये जो पानी है ये वेजाइना को मॉइस्ट करने का काम करता है, जिससे सेक्सुअल एक्टिविटी है वो बहुत ही ईजीली हो सके और मेल और फीमेल दोनों को पेन ना हो, ठीक है। ये वेजाइना में एक तरीके के लुब्रिकेशन देने का काम करता है। लेकिन जो इस कंडीशन में इन्होंने बात करी है कि एक्साइटमेंट हो जाने के बाद शरीर से वीर्य का निकलने लगना, ये प्रॉब्लम है जब व्यक्ति की नसें कमज़ोर हो जाती है, व्यक्ति का अपने शरीर की इंद्रियों के ऊपर कंट्रोल ख़त्म हो जाता है। आप ज़रा सा कुछ भी एक्साइटमेंट आया और उतने में ही आपका जो डिस्चार्ज होना था वो होने लगा, यानी कि सीमन निकलने लगा। Precum की बजाय जो आपका सीमन है वो लिक्विड होकर निकलने लगता है। इस प्रकार की जो प्रॉब्लम होती है काफ़ी सारे लोगों में मिलती है, लेकिन इसका दवाई से ट्रीटमेंट करना अगेन नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। ये आपका आपके शरीर की इंद्रियों के ऊपर कम कंट्रोल होने के कारण है। एग्जाम्पल देखो, बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है। अब अगर आपने कभी कोई मिठाई नहीं खाई है, ठीक है, मान लो आपको रसगुल्ला बहुत पसंद है, आपको गुलाब जामुन बहुत पसंद है, आपने देखा, अब इमेजिन करो बहुत गरीब तबके के हो, आपने कभी खाया ही नहीं है। जो गांव में झुग्गी बस्ती के जो बच्चे होते हैं, कई बार वैसे हो सकता है वो अमीर हों, मैं सबके लिए जनरलाइज नहीं कर रही हूँ, लेकिन प्लीज़ समझने के लिए, ठीक है। कोई बच्चा है जिसने नहीं खाई है, अब वो पहली बार देख रहा है कि यार रसगुल्ला हो रहा है, तो उसको कैसे लगता है, तड़प महसूस होती है, मुंह से पानी निकलने लगता है, आंखें फैल जाती है, एक्साइटेड हो जाता है वो। यही चीज़ इंसान के साथ होती है सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान।
जब आप सेक्स के अंदर, सेक्स के कारण जो आपके शरीर में जो फिजिकल एक्टिविटीज़ हो रही हैं अंदर आपकी बॉडी में जो चेंजेस आ रहे हैं, आप उसको रेगुलेट नहीं कर पाते, ज़रूरत से ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हो, तब आपको ये प्रॉब्लम आती है। अब चूँकि लंबे समय तक ऐसा होता रहता है, पुरानी हिस्ट्री है मस्टरबेशन की, पुरानी हिस्ट्री है इन सारी बीमारियों की, ऐसी कंडीशन में आपकी इंद्रियाँ पूरी तरीके से ढीली हो जाती हैं। अब इसमें ट्रीटमेंट क्या रहेगा? पहला ट्रीटमेंट है आपके विचारों की शुद्धता, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको बात करने मात्र से एक्साइटमेंट आ रहा है, किसी को देखने मात्र से एक्साइटमेंट आ रहा है, सोचने मात्र से एक्साइटमेंट आ रहा है, इसका मतलब है कि आपका अपने शरीर की इंद्रियों के ऊपर पूरा कंट्रोल ख़त्म हो गया है। ये बिल्कुल ठीक वैसा ही है कि सामने अगर गुलाब जामुन पड़े हैं और आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो, आप एकदम से दस गुलाब जामुन खा गए, ठीक है, या फिर आप दिन में सुबह दोपहर शाम लगातार मिठाई मिठाई खाते जा रहे हो, तो इंसान क्या होगा, बीमार हो जाएगा। एक सही व्यक्ति क्या करेगा, एक पीस खाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दो पीस खाएगा, उसके बाद नहीं खाएगा। लेकिन एक बीमार व्यक्ति क्या करेगा, एक पूरा कटोरा भर के रसगुल्ला लेगा और एक बार में खा जाएगा कि पता नहीं अगली बार कब मिले। सेम कंडीशन आपके साथ है, आपको अपने दिमाग को थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ेगा। दिमाग को कंट्रोल करने की जो टेक्निक होती है मैं कई बार आपको समझा चुकी हूँ। पहली चीज़ है रेगुलर मेडिटेशन करना। मेडिटेशन करना अत्यंत आवश्यक है, अत्यंत आवश्यक। केवल दवाइयों के सहारे कुछ नहीं होने वाला, आपको सुबह शाम मिनिमम पाँच मिनट का मेडिटेशन करना पड़ेगा। मेडिटेशन करने के लिए मैं जनरली एडवाइस करती हूँ, क्योंकि खुद से मेडिटेशन करना मुश्किल होता है, इसलिए आप कोई भी यूट्यूब का सहारा लीजिए और यूट्यूब में आपको पाँच मिनट के काफ़ी सारे मेडिटेशन वीडियो मिल जाएंगे, ऑडियो मिल जाएंगे। आप मोबाइल पे उनको प्ले करिए, कान में हेडफोन लगाइए और उन्हें तसल्ली के साथ में सुनिए, ठीक है। सुबह पाँच मिनट, शाम को पाँच मिनट आपको मेडिटेशन करना ही पड़ेगा। दूसरी जो चीज़ है जो आपको करनी है वो है रेगुलर एक्सरसाइज का करना, क्योंकि जब आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हो तो बॉडी के अंदर जितनी निगेटिव एनर्जी होती है वो निकल जाती है, बॉडी आपकी रिलैक्स हो जाती है, दिमाग आपका शांत होता है, आपके शरीर में वात पित्त कफ जो बढ़े हुए हैं वो सभी साम्य, साम्य अवस्था में आ जाते हैं। तो दूसरी चीज़ आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी है। एक्सरसाइज में भी मुझे पसंदीदा यही है कि आप फिर से यूट्यूब का सहारा लीजिए, दस मिनट वर्कआउट, पंद्रह मिनट वर्कआउट, इस तरीके से वर्कआउट लगाइए और उसको देखते हुए उसके साथ में पंद्रह मिनट एक्सरसाइज करें। क्योंकि अक्सर क्या होता है, मैं कई फीमेल्स को देखती हूँ, जेंट्स को देखती हूँ कि सुबह एक एक घंटे जाके पार्क में जाके एक्सरसाइज कर रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं, लेकिन उस एक्सरसाइज में एक घंटे की एक्सरसाइज में मुश्किल से वो दस या पंद्रह मिनट ही कर रहे हैं। बाकी टाइम तो या तो किसी से बात कर रहे हैं या फिर बीच बीच में मोबाइल पे कुछ देख रहे हैं या फिर उनका दिमाग कहीं और जा रहा है। मतलब इस तरीके से एक घंटे सिर्फ कहने के लिए होता है, एक्चुअली वहाँ पर भी दस पंद्रह मिनट ही होता है। तो बेटर ये रहेगा कि आप यूट्यूब वीडियो का सहारा लीजिए, अकेले एक्सरसाइज करिए, सामने वीडियो लगाइए, पंद्रह मिनट वर्कआउट और उसे देखते हुए वर्कआउट करिए, ठीक है। तीसरी चीज़ आपने बोला कि घर वाले आपको शादी के लिए फोर्स कर रहे हैं, बहुत अच्छा ये रहेगा। वैसे मैं इस मामले में कह नहीं सकती क्योंकि भारत एक बहुत बड़ी कंट्री है और यहाँ पर हर जगह हर परिवार में शादी को लेके बहुत ही अलग-अलग रीति रिवाज रहते हैं।
मैं आपको आइडियल कंडीशन बता रही हूँ। आइडियल कंडीशन ये है कि आप शादी के लिए तैयार हो, आप लड़की से बात करो, उनसे मिलो, उनको अपनी प्रॉब्लम शेयर करो, और यदि उसके साथ में आप दोनों एक दूसरे की मेंटल कंडीशन को समझ सकते हो तो उसके बाद शादी करो, ठीक है। ये मत सोचो कि एक बार मैं ठीक हो जाऊंगा उसके बाद ही शादी करूंगा, अ, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है इसमें टाइम लगने वाला है, ये दो चार दस दिन में ठीक नहीं होने वाली। एक इंपॉर्टेंट बात लास्ट में है कि प्लीज़ आप ये मत सोचना कि किसी भी मेडिसिन से आप ठीक हो जाओगे। ये आपकी साइकोलॉजिकल कंडीशन है और साइकोलॉजिकल कंडीशन को ठीक होने में समय लगता है और आपको खुद को मेहनत करनी पड़ती है। दवाइयों के सहारे सेक्सुअल कंडीशन में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं आता। आपको जो दो चार दवाइयाँ आपको लेनी है वो मैंने आपको ईमेल में ऑलरेडी बता दी है, उन दवाइयों का आपको प्रयोग करना है। दवाइयाँ मैं यहाँ नहीं बता रही क्योंकि मैं नहीं चाहती सभी लोग दवाइयों के पीछे पड़ जाएं। मेन चीज़ है कि आप केवल अपने दिमाग को कंट्रोल करें। सेवेंटी परसेंट का जो काम है वो आपको करना है, रिमेनिंग थर्टी परसेंट का जो काम है उसमें मेडिसिन को सहारा दे सकती है, ठीक है। चलिए अगले सवाल के ऊपर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है, नेक्स्ट सवाल वालों ने उन्होंने अपना नाम मेंशन किया है तो चलिए इनका नाम ही ले लेते हैं। Hello ma'am, my name is Akshay, I am big fan of you, thank you so much. My weight is sixty K G and height is five point eight inch, ठीक है। इन्होंने बहुत लंबा ईमेल किया है, आ, इनका ईमेल मैंने पढ़ लिया है, आप लोग पढ़ना चाहें तो साइड में चल रहा है, आप लोग यहाँ देख सकते हैं। मैं आपको समरी बता देती हूँ कि इनको प्रॉब्लम क्या है। पहली चीज़ तो ये कि इनको पेट में गैस बनती है, पेट फूला हुआ रहता है, जैसे पेट के अंदर हवा भरी हुई हो, ठीक है। जब ये लेट जाते हैं तब इन्हें थोड़ा सा आराम हो जाता है, पेट भी अच्छे से हल्का महसूस होने लगता है, गैस पास होने लगती है और पेट में से गुड़-गुड़ की जो आवाज़ आनी चाहिए, यानी कि जो इंटेस्टाइन का मूवमेंट होना चाहिए, वो भी होने लगता है। पेट के ऊपरी भाग में एक उभार सा आ गया है, नाभि के ऊपरी वाला हिस्सा है वहाँ पे थोड़ा सा उभार या सूजन सी महसूस होती है, जैसे कि कोई ब्रेकर डेवलप हो गया वहाँ पर, ठीक है। सुबह कभी पेट साफ हो जाता है, कभी पेट साफ नहीं होता, ठीक है, ये प्रॉब्लम आती है। इन्होंने अपना यूएसजी करवाया था, अल्ट्रासाउंड करवाया, उसमें फैटी लिवर आया, यानी कि लिवर थोड़ा सा डैमेज हो रहा है। साथ ही साथ S G O T, S G P T test करवाए थे, वो भी थोड़े से बढ़े हुए आए हैं। इसके अलावा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इन्हें डेढ़ साल पहले टाइफाइड का इन्फेक्शन हुआ था, टाइफाइड और कफ हुआ था, जिसके लिए इन्होंने एलोपैथी डॉक्टर से ट्रीटमेंट लिया, फिर आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लिया। आयुर्वेदिक डॉक्टर ने जो इनको मेडिसिन दी थी वो शहद के साथ खाने के लिए दी थी, तब से इनको ये पेट की समस्या ज़्यादा हो गई है, ठीक है। दो ढाई महीने इन्होंने दवाइयाँ खाई, तब से इनको ये समस्या ज़्यादा हो गई है। अब इनके ट्रीटमेंट के ऊपर बात करते हैं, पहले एक कंडीशन के ऊपर बात कर लेते हैं। जो इन्होंने टाइफाइड की दवाइयाँ खाई थी, जो इन्हें शहद के साथ खाने के लिए बोला गया था, इसमें बहुत बड़ी गलती कई बार पेशेंट की होती है और कई बार डॉक्टर की होती है।
उसको एक समझ लो, ये जो रीज़न है इसको समझ लो। क्या होता है, मेरे साथ भी हो जाता है कई बार। कई बार पेशेंट जो आते हैं ना, अब मान लीजिए कोई पेशेंट आया घुटने की दर्द की बीमारी लेके, तो वो ये सोचते हैं कि ये डॉक्टर घुटने के दर्द का डॉक्टर है, इसके पास हम इसको घुटने वाली बीमारी बताते हैं, पेट की बीमारी को छोड़ देते हैं। सोचते हैं पेट की बीमारी के लिए दूसरा डॉक्टर है, क्योंकि एलोपैथी वालों ने ये चीज़ बना रखी है कि सिर की बीमारी है तो दूसरा डॉक्टर देखेगा, दांत की बीमारी है तो अलग डॉक्टर देखेगा, पेट की बीमारी है तो अलग डॉक्टर देखेगा। भाई यार दवाई जा रही है, शरीर के अंदर जा रही है, तो पूरी बॉडी पे कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो असर करेगी ना। लेकिन एलोपैथी में ये डिपार्टमेंट ज़्यादा ही डिवाइड रहते हैं, तो कुछ लोग ये सोचते हैं कि आयुर्वेद में भी ऐसा ही होता है और आयुर्वेद डॉक्टर भी आजकल करने लगे हैं। आप कमेंट सेक्शन में देख सकते हो, कई लोग पूछते हैं कि टाइफाइड का इलाज बताओ, जैसे कोई पर्टिकुलर नुस्खा है जो उससे उनका टाइफाइड सही हो जाएगा। आपको जो उन्होंने मेडिसिन दी, जो मेडिसिन शहद के साथ प्रयोग करनी थी, अब यहाँ पर उन्होंने गलत काम नहीं किया, उन्होंने सही किया। यदि आप मेरा पुराना वीडियो देखो तो आपको उसमें भी समझ में आएगा कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसऑर्डर की, यानी कि सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, इन सभी चीज़ों की जो दवाइयाँ होती हैं, इन सभी दवाइयों का प्रयोग शहद के साथ में किया जाता है। मैं भी एडवाइस करती हूँ, शीतोपलादी चूर्ण, श्वास कुठार रस, संजीवनी वटी, लक्ष्मी विलास रस इत्यादि बहुत सारी मेडिसिन होती है जिनका प्रयोग शहद और घी के साथ में किया जाता है। लेकिन जो कब्ज़ की बीमारी होती है, जिनका डाइजेशन अच्छा नहीं होता है, जिनको अजीर्ण की समस्या होती है, उन सभी रोगों में शहद का प्रयोग करना पूर्ण निषेध है, मतलब कंप्लीटली कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। अब कई बार जब डॉक्टर पेशेंट की सारी कंडीशन को नहीं एग्जामिन करते हैं या फिर पेशेंट से बहुत सारे अननेसेसरी सवाल, अननेसेसरी इसलिए बोल रही हूँ, कई बार पेशेंट को लगता है कि फालतू के सवाल क्यों पूछ रहे हो, हमको समस्या पेट की है और तुम हमारे सिर के ऊपर पड़े हुए हो, ऐसा नहीं होता। कई लोग ये सोचते हैं कई बार जब डॉक्टर पूरी तरीके से एग्जामिनेशन नहीं करते तब इस प्रकार से गलत मेडिसिन हो जाती हैं कई बार। ठीक है, अब आपके ट्रीटमेंट के ऊपर बात करते हैं। आपका ट्रीटमेंट बहुत ही सिंपल है, बहुत सिंपल है। पहली चीज़ मेडिटेशन और एक्सरसाइज कंपलसरी है, वो आपको करनी है। ठीक है, आपकी कंडीशन में आपको एक्सरसाइज थोड़ी सी कम करनी है, क्योंकि जो डॉक्टर ने आपको बोला है, होम्योपैथी डॉक्टर ने, कि आपकी इंटेस्टाइन थोड़ी सी वीक है, बिल्कुल सही बोला है, सही डायग्नोसिस किया है उन्होंने। आपकी इंटेस्टाइन काफ़ी वीक हो चुकी है। वीक होने की वजह से जब आप लेटते हो ऐसी कंडीशन में तो वो अपना प्रॉपर फंक्शन कर पाती है, लेकिन जब आप ग्रेविटी के अगेंस्ट में खड़े रहते हो या वर्क करते हो, ऐसी कंडीशन में आपको पेट में डिस्कम्फर्ट होने लगता है। आपकी इंटेस्टाइन काफ़ी वीक है। इस कंडीशन में आपको क्या करना है, आप ट्रीटमेंट शुरू, बहुत ज़्यादा बड़ा लंबा चौड़ा ट्रीटमेंट नहीं है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। पहली आती है क्षीर बला कैप्सूल। क्षीर बला कैप्सूल ये आपको बहुत ही गिनी चुनी फार्मेसी के मिलेंगे, कैप्सूल फॉर्म में आते हैं। ये एक्चुअली तेल है जिसको कंडेंस करके एक कैप्सूल के रूप में दिया जाता है। क्षीर बला कैप्सूल एक कैप्सूल सुबह खाना खाने के बाद प्रतिदिन आपको लेना है। ठीक है, इसे केवल दस दिनों के लिए लेना है, लंबे समय तक लेने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। दूसरी चीज़ जो आपको करनी है, सुबह शाम खाना खाने के बाद अग्नि तुंडी वटी, सुबह शाम खाना खाने के बाद अग्नि तुंडी वटी 250 मिलीग्राम की मात्रा में गुनगुने पानी के साथ में लेनी है, ठीक है। ये हो गई पहली चीज़ हो गई आपकी क्षीरबला कैप्सूल आपको प्रयोग करना है, वो आपको करना है 10 दिन के लिए। दूसरा आपको अग्नि तुंडी वटी 250 मिलीग्राम की मात्रा में प्रयोग करनी है सुबह शाम खाना खाने के बाद। तीसरी चीज़ आपको प्रयोग करनी है दशमूल क्वाथ। दशमूल क्वाथ 15 एमएल की मात्रा में दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम, सुबह नाश्ते के बाद, दोपहर के खाने के बाद, रात के खाने के बाद 15 एमएल की मात्रा में दिन में तीन बार आपको लेना है। दोपहर के टाइम पे आप क्षीरबला कैप्सूल, अग्नितुंडी वटी और ये दशमूल क्वाथ तीनों चीज़ें एक साथ में ही ले सकते हो। आयुर्वेदिक दवाइयों में बहुत ज़्यादा अंतर करने की ज़रूरत नहीं होती, जैसे मॉडर्न जैसा नहीं होता है कि पंद्रह पंद्रह मिनट के गैप से लो, आप इकट्ठे एक बार में तीन दवाइयाँ खा सकते हो, ठीक है। सुबह उठकर जैसे ही आपकी नींद खुलेगी सबसे पहले आपको अविपत्तिकर चूर्ण लेना है, ठीक है। आधे चम्मच की मात्रा में अविपत्तिकर चूर्ण आपको लेना है। लास्ट में आपका पेट साफ, जो आपने एक प्रॉब्लम बताई है कि आपका खाना पचता नहीं है, पूरा गंदा खाना, मतलब कि अगर आपने मूंगफली खाई तो मूंगफली आपकी लेटरिन से निकल जाती है, यदि आपने तिल खाया तो तिल आपकी लेटरिन से निकल जाता है। आपकी ये वाली जो समस्याएं हैं इसका मतलब है कि आपकी अग्नि काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, खाने को पचा नहीं पा रही। इसी के लिए मैंने आपको अग्नितुंडी वटी दी है। लास्ट में आपको हर दो दिन के बाद, दो दिन का गैप रखकर, लगातार लोगे तो नुकसान करेगा, दो दिन का गैप रख के लवण भास्कर चूर्ण लेना है। लवण भास्कर चूर्ण आधे चम्मच की मात्रा में गुनगुने पानी से रात को सोते समय आपको लेना है। इतनी सी ही आपको मेडिसिन का प्रयोग करना है। इससे आपकी जो सर्दी जुकाम खांसी टाइफाइड ये वाली प्रॉब्लम है उसमें भी फ़ायदा हो जाएगा, आपकी पेट वाली जो समस्या है उसमें भी फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखिए, आपकी इंटेस्टाइन कमज़ोर है, यानी कि आपके शरीर में मेद धातु की काफ़ी ज़्यादा कमी है, ठीक है। अब आप सोचोगे कि यार मेद की कमी है, फैट की कमी है और लिवर वैसे ही बढ़ रहा है, फैटी लिवर हो रहा है। ये मेदाग्नि की दृष्टि है, जहाँ पर जिस चीज़ को बनाना चाहिए था, जहाँ पर मेद का एक्यूमुलेशन करना चाहिए था, वहाँ पर उसने नहीं किया, लिवर में जाके करने लगी है। इस कंडीशन को दूर करने के लिए, ठीक है, ये वाली जो कंडीशन है इसको दूर करने के लिए आपको अपने खाने को रेगुलेट करना पड़ेगा। दिन में तीन बार नियम पूर्वक खाना खाइए, ठीक है। सुबह दोपहर शाम नियम पूर्वक खाना खाना है। खाने में एक चीज़ ध्यान रखिए कि आप हो सके तो बिल्कुल टाइम सेट करिए। सुबह दस बजे खाना खाना है तो दस से लेकर साढ़े दस के बीच में आपका नाश्ता होना चाहिए। ये नहीं करना है एक दिन आठ बजे खा लिया, अगले दिन दस बजे खा लिया, तीसरे दिन बारह बजे खाया। इस तरीके से खाओगे तो आपका पेट कभी सही नहीं होने वाला। आपको अपनी इंटेस्टाइन को जो उसकी साइकिल है उसको रेगुलेट करना है। तो सुबह का खाना दस से साढ़े दस के बीच में, यदि दस बजे आप नहीं कर सकते तो नौ से साढ़े नौ के बीच में आप सेट कर लो, वो आप अपनी लाइफ स्टाइल के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो, लेकिन एक पर्टिकुलर टाइम आपको डिसाइड करना है। दोपहर का लंच उसी के अकॉर्डिंग एक से डेढ़ के बीच में, पंद्रह बीस मिनट का ऊपर नीचे हुआ उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पर्टिकुलर टाइम होना चाहिए। रात का खाना आठ या नौ के बीच में हो जाना चाहिए।
ठीक है, इतनी चीज़ आपको करनी है। पेट के ऊपर एरंड तेल की मालिश करनी है। एरंड तेल, जिसे अरंडी का तेल भी कहा जाता है, इंग्लिश में कैस्टर ऑयल बोलते हैं। प्रतिदिन दोपहर में एक बार या सुबह या कभी भी 24 घंटे में जब आपको टाइम मिले, जब आपका पेट थोड़ा हल्का हो। ये नहीं करना है कि खाना खाया और मालिश कर ली तो फिर तो नुकसान हो जाएगा। जब खाना खा के एक दो घंटे हो चुके हैं या फिर अर्ली मॉर्निंग जब पेट बिल्कुल खाली है, ऐसी कंडीशन में आपको पेट के ऊपर एरंड तेल की मालिश करनी है। अरंडी का तेल हाथ में लीजिए और पेट के ऊपरी हिस्से से दबाते हुए निचले हिस्से में आपको लेके जाना है और मालिश करनी है, ठीक है। ये मालिश आपको दिन में दो बार करनी है, किसी कारण से दो बार करना पॉसिबल नहीं हो तो एक बार करेंगे तो भी सफिशियंट है, ठीक है। खाना आपका रेगुलर होना चाहिए, टाइम्स टू टाइम होना चाहिए और खाना इंडियन खाना खाइए, रोटी सब्जी दाल चावल खाइए, दो रोटी खाइए, आधी कटोरी दाल लीजिए, एक बड़ी कटोरी हरी सब्जियाँ लीजिए, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको करनी है, आपकी सारी प्रॉब्लम जो अलग-अलग हो गई हैं वो सारी प्रॉब्लम आपकी सही हो जाएंगी। थोड़ी सी आपको मेदाग्नि की दृष्टि है, आपको जो मैंने दवाइयाँ बताई आप इनका प्रयोग करोगे तो आपको अपने आप फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। अलग से कुछ लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका जो S G O T, S G P T है ये धीरे धीरे कंट्रोल आ जाएगा। फैटी लिवर में बहुत लंबा टाइम लगता है, पहले आप पहले अपनी इंटेस्टाइन की जो कंडीशन है उसको सही करिए। एक बार दो महीने में आपका ये जो इंटेस्टाइन है वो मजबूत हो जाएंगी, फिर आप थोड़ी सी एक्सरसाइज की अमाउंट बढ़ा देना, तो एक साल दो साल आपको करना पड़ेगा, तो जो फैटी लिवर की कंडीशन है वो आपकी सही हो जाएगी, ठीक है। मैंने आपको जितना भी मेडिसिन बताई है इन सभी मेडिसिन का प्रयोग आपको केवल एक महीने के लिए करना है, एक महीने से ज़्यादा आपको इनका प्रयोग नहीं करना है। यदि किसी कारण से आपको भविष्य में ज़रूरत महसूस होती है तो आपको फिर से कांटेक्ट करना पड़ेगा, आइदर मुझसे या फिर आपके शहर में जो भी आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं आप उनके साथ में कॉन्टैक्ट करिए। पर जहाँ तक मेरा अनुभव है आपको एक महीने के अंदर ही फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। फैटी लिवर में टाइम लगेगा, ध्यान रखना, उसको मैं यहाँ पर अभी टारगेट नहीं कर रही हूँ, उसके लिए दूसरे वीडियो है, आप एक महीने बाद जाकर उन वीडियो को देखना और फिर अपना ट्रीटमेंट करना। फिलहाल एक महीने के लिए आप अपनी इंटेस्टाइन को मजबूत करने, अपनी जठराग्नि को ठीक करने के ऊपर व्यतीत करिए, ठीक है। चलिए, ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा हो गया है, इसलिए जो तीसरा सवाल है इसी के बाद वाला जो सवाल है हिस्टीरिया के ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करूंगी, वो कल अपलोड होगा अगले दिन, ठीक है। चलो बाय बाय।